स्वप्न और लक्ष इतनी समान लगते हैं इन दोनों की व्यक्ति कल्पना करता है इन दोनों को व्यक्ति पाना चाहता है और ये दोनों पूर्ण हो तो व्यक्ति स्वयम को भाग्यशाली भी समझता है किन्तों इन दोनों में अंतर है, अंतर यह कि स्वपन के लिए बिना महनत की नेन चाहिए और लक्ष के लिए बिना नेन की महनत, जो व्यक्ति स्वपन देखने में रह जाता है, उठने के पश्चात उसके हाथ खाली रह जाता है, और जो व्यक्ति मेहनत करता है सोते समय उसके हाथ उसका लक्ष होता है इसलिए ज़िए सुपन भी देखो तो लक्ष समझे परिश्यरम समझे और प्रेम से बोले राधे राधे